शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत ने सांसद नवनीत राणा पर दाऊद गैंग से जुड़े होने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि नवनीत राणा ने यूसुफ लकड़ावाला से 80 लाख रुपए का लोन लिया था, उसके डी गैंग से संबंध थे। राउत ने ट्वीट कर पूछा कि नवनीत राणा ने यूसुफ लकड़ावाला से 80 लाख रुपए का लोन लिया था, जिसकी जेल में मौत हो गई थी। उसी लकड़ावाला को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया था और उसकी डी गैंग से संबंध भी थे। मेरा सवाल है कि क्या ईडी ने इसकी जांच की? यह राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है। इस विषय पर कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। लोंढे का कहना है कि सभी केंद्रीय एजेंसी या भाजपा विरोधियों पर ही कार्रवाई करती है।
संजय राउत जी ने जो ट्वीट किया है उससे प्रतीत होता है कि ईडी भाजपा के विरोधियों की ही इंक्वायरी करती है, इनकम टैक्स, सीबीआई वो भी यही करती है। क्योंकि यूसुफ लकड़ावाला जिसके ऊपर ईडी ने रेड की और ये बताया, जांच में ये पाया कि दाऊद इब्राहिम से उसके संबंध है, तो उसी यूसुफ लकड़ावाला से जब नवनीत राणा और रवि राणा 80 लाख रुपए का लोन लेते हैं तो उसकी इंक्वायरी हुई कि नहीं हुई, और नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई? तो फिर ये बात सच प्रतीत होती है कि पूर्व मंत्री संजय कुटे जी कहते हैं कि न्यायालय हमारे हाथ में है। संजय काका पाटिल जो सांसद है सांगली से, वो कहते हैं कि हमने इतने लोन लिए, कारखाने खड़े किए, हमारे ऊपर कोई रेड नहीं हो सकती ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स की, क्योंकि हम तो भाजपा में हैं। हर्षवर्धन पाटिल वही कहते हैं, पूर्व मंत्री और भाजपा के नेता, कि हमें तो अच्छी नींद आती है क्योंकि ईडी, इनकम टैक्स और सीबीआई हमारे पर कभी रेड नहीं करेंगी, हम भाजपा में हैं। तो लोकतांत्रिक संस्थाओं का, केंद्रीय संस्थाओं का इस्तेमाल विरोधियों को तकलीफ देने के लिए, उन्हें अपना मोहरा बना के भाजपा करती है, इसका ये सबूत है।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.